TejpratapYadav के ऊपर आज जब आरोप लग रहा है कि उन्होंने अपनी ही पार्टी के नेता को गाली दी है और उनके साथ मारपीट की है और उनको धमकी दी थी कि 10 दिन के अंदर उनको गोली मरवा देंगे, तब अब याद किया जा रहा है कि इसके पहले TejpratapYadav कब कब पार्टी के किन वरिष्ठ नेताओं के बारे में अपशब्द बोल चुके हैं, कब कब पार्टी के बड़े नेताओं को लेकर के वे ऐसा कुछ बोलते रहे हैं जो स्वीकार नहीं किया जा सकता है, और कब कब TejpratapYadav तथा तेजस्वी यादव हो या फिर पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं के बीच तनातनी हुई है। और इसमें सबसे पहला नाम रघुवंश बाबू का लिया जा रहा है, जिनको TejpratapYadav ने एक लोटा पानी कह दिया था। इसके बाद से jagdanand singh है, जिनको आज भी TejpratapYadav ने निशाने पर लिया और इसके पहले भी लेते रहे हैं। और इसके अलावा पार्टी के नेता सुनील सिंह हो या फिर तेजस्वी यादव के सलाहकार संजय यादव हो, सब पर हम एक एक कर बातचीत करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor soluशंस।
New zero mile Dadar road Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.
सबसे पहले आपको याद होगा कि रघुवंश प्रसाद सिंह जब जीवित थे तब TejpratapYadav और रघुवंश बाबू में बनती नहीं थी, और TejpratapYadav ने एक बार रघुवंश बाबू को कह दिया था कि जो पार्टी है राष्ट्रीय जनता दल है वो एक समंदर है और समंदर से अगर एक लोटा पानी खत्म हो जाएगा तो समंदर का कुछ होना नहीं है। वे रघुवंश प्रसाद सिंह पर बोल रहे थे। उन्होंने रघुवंश बाबू को कहा कि रघुवंश बाबू एक लोटा पानी है और एक लोटा पानी अगर रघुवंश बाबू राष्ट्रीय जनता दल जैसे समंदर से बाहर भी चले जाएंगे तो राष्ट्रीय जनता दल का कुछ होना नहीं है, बल्कि राष्ट्रीय जनता दल जैसी थी वैसी ही रहेगी। इसके बाद हमने देखा पूरा घटनाक्रम कि रघुवंश प्रसाद सिंह पार्टी से नाराज होते हैं, वे लालू प्रसाद यादव को पत्र लिखते हैं कि वे पार्टी को छोड़ रहे हैं, इस्तीफा दे रहे हैं। उसके बाद से रघुवंश प्रसाद सिंह को मनाया जाता है, लालू प्रसाद यादव उनसे बातचीत करते हैं और यह सब कुछ सिलसिला चलता है। लेकिन रघुवंश प्रसाद सिंह अपने अंतिम समय में TejpratapYadav के कारण पार्टी से नाराज होते हैं और इसी प्रकार से वे इस, इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं। इसके बाद से हम jagdanand singh की बात कर लेते हैं। jagdanand singh को पहली बार नहीं बल्कि इसके पहले TejpratapYadav हिटलर से लेकर ना जाने क्या कुछ कह चुके हैं। वे jagdanand singh को लेकर कह चुके हैं कि jagdanand singh चाहते नहीं कि हम अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मिल सके, उनसे बातचीत हो सके, ये सब लोग मिलकर हमको दबाना चाहते हैं, हमको पार्टी से साइडलाइन करना चाहते हैं। jagdanand singh पर तमाम तरह के आरोप लगा चुके हैं और एक बार फिर से आज jagdanand singh पर TejpratapYadav आरोप लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि jagdanand singh के कारण, यानी कि jagdanand singh के बहकावों में आकर रामराज यादव आज हम पर झूठा आरोप लगा रहा है और वो तो मेरा छोटा भाई जैसा है, तथा आरोप लगा रहे हैं कि ये सब लोग मिलकर हमारे खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं।
इसके अलावा अगर हम संजय यादव की बात करें तो संजय यादव पर भी तेज प्रताप यादव इसी प्रकार का आरोप लगाते रहे हैं और कहते रहे हैं कि संजय यादव हमको तेजस्वी यादव के पास जाने नहीं देते, उनसे बातचीत नहीं करने देते और संजय यादव चाहते नहीं है कि ये दोनों भाई एक साथ मिलकर एक साथ काम करें। मतलब कि तेज प्रताप यादव अपने ही पार्टी के वरिष्ठ नेताओं पर अनाप शनाप बोलने के लिए इसके पहले भी चर्चा में रह चुके हैं और इस बार तो मामला उनके युवा राजद से जुड़े हुए एक नेता की है जो संगठन में किसी पद पर है, महानगर अध्यक्ष के पद पर है और उसके ऊपर उसकी तरफ से आरोप लगाया गया है कि तेज प्रताप यादव ने 18 मिनट में 500 गाली दे दी और हमको वहां पर बंद कमरे में मारा पीटा गया। तेज प्रताप यादव ने jagdanand singh को लेकर भी काफी बार कहा था, जब जब तेज प्रताप यादव कुछ भाषण दे रहे होते थे और jagdanand singh ताली नहीं बजाते थे तब भी तेज प्रताप यादव अपने आप पर काबू नहीं रख पाते थे और उन्होंने कह दिया था एक बार कि लगता है jagdanand singh हमसे नाराज हैं क्योंकि वो ताली नहीं बजा रहे हैं। तो तेज प्रताप यादव चाहे पार्टी का कोई वरिष्ठ नेता हो, चाहे वो jagdanand singh हो, चाहे इससे पहले रघुवंश बाबू हो, हर नेताओं पर लेकर तेज प्रताप यादव कुछ ना कुछ ऐसा बोल चुके हैं जिसकी चर्चा हुई है और वो नेता उस पार्टी से नाराज हुआ है। रघुवंश प्रसाद सिंह के बारे में हमने आपको बताया कि रघुवंश बाबू के बारे में तेज प्रताप यादव ने जब यह सब कुछ बोला तो उसके बाद रघुवंश बाबू ने पार्टी छोड़ दी, उन्होंने लालू प्रसाद यादव को पत्र लिख दिया और jagdanand singh के बारे में जब बोला तब jagdanand singh भी नाराज थे और खबर के मुताबिक jagdanand singh को आश्वस्त किया गया कि वो जिस प्रकार से चाहे, जिस नेता पर चाहे कार्रवाई करे, जो पार्टी में वो कहेंगे वही होगा। और इसके बाद से तेज प्रताप यादव अपने आप किनारे होते चले गए। और एक बार फिर तेज प्रताप यादव ने अपनी पार्टी के नेता के साथ मारपीट की है, गाली गलौज की है, ऐसा आरोप उस नेता की तरफ से लगाया जा रहा है। तो अब देखने वाला विषय होगा कि आगे क्या कुछ होता है, क्या तेज प्रताप यादव पर कार्रवाई होती है और क्या तेज प्रताप यादव पर अगर कार्रवाई नहीं होती है तो सिर्फ इसलिए नहीं होती है क्योंकि वो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे हैं। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा इससे जुड़ा हुआ, उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।